तो आज में आपका बहुत बहुत सब्सक्राइब करता हूं देशी लेक्ट्रोनिंग तो आज मैंने बनाया है यह देखारों कितनी गज़ब का चीज है यहाँ पे आपको चार्जिंग की भी सुगजा मिल जाते हैं पावर बेंक इसमें भी लगा गया और यहां पर जो है इसक जो खास सबसे बात है कि इसमें लगा हुआ और जो है आपको बहुत मदद करते हैं काफी गज़ब है आप सभी को धिक पायागा कि कितनी ज्यादा आवाज भी थोड़ा इसकी जायदा है तो यहां पर एक लाइट भी बेने लगा जिसे आप कोई भी वर्क करते करते आप दोनों ही चीज़ का मज़ा और ले सकते हैं यहां पर आपका अगर मोगाईल डिस्चार्ज भी आजाते हैं तो आप मज़ा ले सकते हैं क्योंकि इसमें पावर्फल वेटरी आखे वैंने अगू करते हैं सबस्क्राइब अब विए बनाया है कि यहां पर पतबालों कोई भी आप ऐसके लखाए तो कट करना हो lefd कम निसानी लगा सभ कर देना आपको जितने बड़ा चाहिए उतना लेके कट कर देना मुझे जो लगा परफेक्ट साइज वह मैं ले रहा हूं ठीक है आपको जो परफेक्ट लगे वो ले लिए लिए तो चलिए कट कर लेते हैं कट जो है असानी से कर दीजेगा उसके बाद जो है एक और छोटा सा जो है कट करना होगा क्योंकि उसक्त से जुसे लाए स्ट बनाने के बाद होगा उपर और नीचे का है डाकन बनाना होगा तो मैं कट कर लेता हूं और चलिए सीट यहैं stopped कर ना पड़ेगा तो यह हैं पойд गरम तना तो यहां पर स्थेने करते हैं आप कल ता हूं जंद आख यही बैस्त पर घरन कर सकतने ह तो उसका सीट बनाने के लिए आपको ईसको भी गरम करना होगा किसी भी चीज़ से गरम करके आप बना सकते हैं तो यहां पर इसके उपर और नीचे के लिए जो है कर लिए जितने जितनी बड़ी चाहिए आपको अच्छे से मार करके चाहिए जिससे छोटा बड़ा ना हो ठीक है तो यहां पर मैंने सिंपली जो है कट कर देता हूँ और चीज़ के अपको दिख ताइब से जया कर दिया हूँ बहुत ही मैनत लगता है इसलिए इसको फिनिसि यहां पर मैंने कुछ बैटरी जो है ले लिया हूं बैटरी आपको आसानी से जो है मार्केट में मिल जाता तो यह 3.7 वाल्ट की बैटरी होती है बट यह चार्ज होने के बाद चार से पांच वोल्ट के बीच में रहता है तो यहां पर देख पाने आपको बैटर नमें करनेक्ट पड़ता है एक माइनस दीजेगा एक माइनस एक प्लस कुछ इस टाप से देखे से और बैटरी पर चार्ण करने के लिए चाकू के मदद से उसे ख्रोच दीजेगा जिससे वाड़िंग हो जाने तो जल्दी नहीं होता है इस बैटरी पर नहीं क पर बराबर एक माइनस एक प्लस पर किया गया और एक माइनस एक प्लस ते निकाल लिया गया तो फिर आपका बैटरी भी खड़ाब हो सकता है तो अच्छे से देख लिए चेक करते हैं कितने बहुंट का यहां पर देख पालों को 17.829 2929 यानि 17.30 बाल्ट का यह बैटरी जो है कंप्लीटी बन चुका यानि बहुत ही पावर्फुल बैटरी बन चुका है तो चलिए इसको जो है डवल टैप की मदद से चिपका देते हैं उसके आप समान सभी जो है इसमें लगा देते तो चलिए लगाते हैं इसमें लगाने कि लिए आपको कट करना होगा तो कट कट आराम से मार्क कर से लेके क shrinking करने हैं तो इसमें आगर टैम हम लंबा लें तो दिकत वाया इसको फास्ट कर देते हैं कुछ नहीं बोलने वाला हूं तो यहां पर साण्達 चीजफ करके दिखाते हूं देखते हैं किया तो अच्छें से टाइट कर जो कि एक तो अच्छें से प्रक्तो प्रश करने में टूटा निए लुका तो है तो इस रही कुछ सब्सक्स आप सो ुशूघ के लगाना है जिससे यह मजबूत हो जाये तो ये इससे डीक को मैला है तो यह सिंपली जो बहुत ही अच्छे से दिखने को मिल रहा तो सारा चीज जो हो चुका है तो छलिए आगे की काम करते हैं आगे आगे आपको जो है कुछ इसमें लगाना होगा एक इंडिकेटर यहां पर रेस्टेंस और डाइबोर्ट जो मैंने लिया हूं ठीका यह सभी का तो होड़ा का मोटल में स्कीन पर और यह जो है बाड़ भॉल्ट का जो है में ड्यूल है जो की चार्जिंग सॉकेट है चार्ज लगाने के लिए यह पावरफूल बैटरी बना है तो इसके लिए पावरफूल चार्जर भी चाहिए तो इसलिए मैंने बाड़ भॉल्ट का यहां charging का सको socket लगा जाएं तो छलिए यहां पर लगा देते हैं एजली जो यह इस पे लगा देता है लगाने के बाद इसमें जो है तो ब्लाब तो ब्लाइ खृतर्ण सब्लयाँ है तो यहां पर मैंने चोटा वला मोटर चूज क्या हो कि बड़ा मोटर ज्यादा पावर खायगा और जलदी ड्राउन कर देगा बैट्री था तो इसलिए चोटा वलाई हो जिसने ज्यादा देर लाश्टिंग रिटिका इसमें लाइट भी लगाना होता है आपको जो एक पाइप का टुक्रा लेना जो कि 20 से कटा हुआ और शोटा मतलब अधा कटा हुआ अधार रहना चाहिए जिससे उसमें चिपका सकते हैं और एक सीट से जो है नाप लेना कि उसमें जग अपर च्टाइने यह को शॉसे निवेशन होलेज़ी मिल रहातों आचाह्ँग द मत рук जाता हुआ मृटर्सेट करना भी बहुत ही ज्यादा आजना तो आपको जट्रमिल लेना और ऊपर से India शुक्र क्यूर्ब कज मतस्ते wat बहुत ही पावरफुल है और यह हां फूस्ट करके चिपकाना होगा तो क्या करना होगा आपको ख्रोची देना हो कि फेवी कुग जगह पे बहुत कम पकड़ता बट ख्रोचा हुआ जगर रहेगा तो उस पे आसानी से पकड़ लेता तो इसलिए आप थोड़ा-थोड़ा जो स्रेश पेपर की मदद से उसके ख्रोची कि जो की मोटर भी चिपक जाए और मजबूत ही हो जाएगी जल्दी निकले ना और गीरे भी ना ठीक है तो मजबूत तो बहुत ज्यादा हो ही जाएगा क्योंकि मैंने बहुत ही यूज किया हूँ अब तक यूज कर रहा हूँ यह करी 15 दिन पहले शूट किया वीडियो और आभ मैं यहां पे वाइस नबर करके दे रहा हूँ तो पहुंसी मजबूत बना है तो अब तक नहीं टुटा से यह कि försöks और इसकी वाय वेड्ट ऊसी फाइप के फिरू निकाल दे ना है पाला के फिरू निकालनेस को थाह निकालने सी और पयłस के प्लस के प्लस में कर लेना ठीक है तो अंदर घ्रिच ले ना उधर ब्रावर पूरे कर देना है और नीचे आइपने के बाद में कर देनाया चिंचल रखी उट्रीच में एक ऐस्ट डीकाट कर देना है चिंच लेंगा तो करतेटी में इंथिस्थार uważ में खरें लगा। को सारा करना है तो यहां पर एक लाइट भी लगाएंगे ऊसका भी कनेक्शन करेंगे तो यहां पर कुछ इस्टाइबोट पे गया है और एक यहां पर लेके आराम से समझ के काम किजेगा यह थे यहां पर आपको जो को पाउस करके हएं मैं आसाल को भी चीजबाने अब एक बैटरी लेंगे जिसमें माइनस प्लस का सॉल्डिंग कर लेंगे तार और पावर बैंक मेर्डूल के लिए ये बैटरी रहेगा ठीक है तो यह आराम से एक फॉन को चार्ज कर देता है एक बैटरी तो इसमें इसली जो है लगा देते हैं वह बैटरी में लगाएंगे चाहिके के तो यह थी तो यह आध़ रहरuld लेगा यदर रखेगा कि 12 वाल्ट के यह सपोर्ट नहीं करता यह पाँच वोल्ट पर ही काम करता है यह यह पे जो वह उपर का धकन लेके इसमें जो है बल्ब लगाना है तो बल्ब लगाने के लिए धकन को पहले देख लेते हैं किस हिसाब से कहां पर जो है बल्ब से जा सकता है यहां पर मैंने समझ गया हूँ कि कहां पर साइड से कर देते हैं साइड में जो है बल्ब का जो है एक खराब ब मुस है आभाट निमीट करने के लाहिय हो एक इसे उप्टिक आपको है किस्टि कहिर जाक थे क प्लास्तिक प्लासिंग कर आगया थो आपको नीकालना में आइटम तो चलिए इसमें पहले बल्ब का टाढ़ उडव सभी चर्ण कर देता जो कि इसमें से लिए इसमें देखे स्कॉलिंग कर लिना आगे जो यह निकाल लेना क्योंकि भूदी सी में रहता है कोई मसीन का धरत नहीं रहता है तो यहां पर कुछ इस टाप से उपर से इसको देखे अराम से दाब दीजेगा कोई भी चीज़ यह चीज़ कर दिया हूं उपर से लगा दिया हूं तो आगे बल्ब उसमें लगाने के लिए उसका प्लास्टिक अटा देते हैं तो अच्छा हो जाता है उसकर दबल टाप की मलत से तोओ से चिपका देना चिपकाने बाद जो ए माइनस और ट्लस में कर देना आ मसे में प्लस में तो त्यूजिक करते हैं तो आगे काम चलिए करते हैं इतको चिपका लेते हैं चिपकाने कि आप फेवी को इसमें देने देने के बाद आद ज़ो उस पर चिपका देना यह इसलिए चिपक जाता है बहुत ही आसानि से तो चलिए चिपकाते हैं तो यहां पर जो है थोड़ी देर पकर के रखना दाब दाब के सबी जगह कहीं कहीं पर उठ जाता है वह थोड़ा अच्छे से नहीं हो पाया तो उसे जो है तो अच्छे से हो जाएगा जिससे यह निकलेना और पहुती मजबूती के साथ चिपक तो कंपली करते तो आप सब्सक्राइब कर देंगा पोमती गजब का चीज अब तक वीडियो को देख रहे है तो सब्सक्राइब कर लिजेगा में रहें आफी लिया ज alarm क क्या चार्ज करते हैं कि यह फीर जैज आप को जो एब जल्दी अगा इससे जाइदा चार्ज होता है जल्दी एक है यहाँ पर इंडीकेटर में लगा यह भी जल रहा है आपसे को दिख रहा होगा और यहां पर काफि अच्छी ब्राइटनेस भी आपको देखने को मिल रहा है ठीक है आप अंदेरे में नहीं देख पार होंगे बहुत ही काफी अच्छी मतुनि राइटनेस इसकी देखने को मिल रहा और देखते हैं कैसे चलता है काफी जवरदस्त जो था मैंने बनाया तो काफी बहुत ही काफी है ठीक है और जहां पर मैं थोड़ा चार्जर खोल देता हूं बहुत जयादा इस जो चार्जर लगाते क्योंगी इसमें थुभा पावर इस्ट्रा मिल जाता तो उम्मीद है आप से को वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया होगा तो वीडियो को जो है लाइक करते हुए और सब्सक्राइब करें जाएक नहे होंगे और ऐसा ही वीडियो लेके आते धाइक पुआ तुमा जाए बंदे मातरम